दोस्तों, मेरे एक स्टूडेंट राकेश जी ने मुझे एक सवाल पूछा था कि सर ये System software और ये Application software kya hota hai और ये software और hardware में क्या डिफरेंस होता है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर आपको पता नहीं कि भाई software और hardware में क्या डिफरेंस होता है, ये System software किसे कहते हैं, Application software किसे कहते हैं, कल जाकर अगर आपको किसी ने सवाल पूछा, आप इंटरव्यू में और आपको पूछा कि बताओ भाई कंप्यूटर, hardware और software में क्या डिफरेंस होता है, तो आप सोचते रह जाओगे। तो अगर आप चाहते कि भाई ऐसा ना हो कि भाई hardware और software के बारे में हमें पता ना हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। मैं Satish कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं ये इंटरेस्टिंग टॉपिक। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि मैं बताने वाला हूं आपको कि software और hardware में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं software के बारे में। software यानी कि प्रोग्राम्स जो कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल होते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं लेकिन छू नहीं सकते। याद रखिए, software को हम छू नहीं सकते लेकिन देख सकते हैं, जो कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल होते हैं। और hardware यानी कि कंप्यूटर के कंपोनेंट्स, कंप्यूटर के डिवाइसेस, जिन्हें हम छू भी सकते, देख भी सकते, खोल भी सकते, रिपेयर भी कर सकते हैं, इन्हें हम hardware कहते हैं। तो आपको software और hardware का मेजर डिफरेंस तो समझ में आया होगा कि भाई software को देख सकते लेकिन छू नहीं सकते, hardware को देख सकते, छू भी सकते हैं। अब software में भी दो टाइप रहता है, एक System software और एक Application software. अब System software यानी कि जिनकी मदद से हम कंप्यूटर को यूज़ कर पा रहे हैं, कंप्यूटर में हम यूज़र इंटरफेस ले पा रहे हैं, यानी कि हमारे कंप्यूटर पे हमें डेस्कटॉप दिखाई दे रहा है, आइकॉन्स दिखाई दे रहा है, हम सारे मेनूज वगैरह एक्सेस कर पा रहे हैं, ये होता है System software. तो मेरा विंडोज़ का कंप्यूटर है तो विंडोज़ ऑपरेटिंग System मैंने ये System software इंस्टॉल कर लिया है, इसीलिए मैं कंप्यूटर का यूज़र इंटरफेस एक्सेस कर पा रहा हूँ। System software की मदद से यूज़र इंटरफेस एक्सेस होता है, सारे डिवाइसेस कोऑर्डिनेट होते हैं, यानी कि कीबोर्ड, माउस, ये सारे के सारे डिवाइसेस जो है System software की मदद से ऑपरेट होने लगते हैं। तो आपके कंप्यूटर में System software होना बहुत ज़रूरी होता है। और System software की मदद से Application software भी डिज़ाइन किए जाते हैं। जैसे कुछ System software रहते हैं जिन्हें स्पेशली Application software डिज़ाइन करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब System software basically application software कैसे डिज़ाइन करता है, क्योंकि System software अपनी जो लैंग्वेज है, हमारी लैंग्वेज कौन सी है, हमारी लैंग्वेज बेसिकली इंग्लिश, मतलब हम कंप्यूटर के साथ इंग्लिश में कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन कंप्यूटर की जो भाषा है ना वो इंग्लिश नहीं है। कंप्यूटर इंग्लिश में नहीं समझता है, वो मशीन लैंग्वेज में समझता है, बाइनरी लैंग्वेज में समझता है। तो System software यहाँ पे काम में आता है। हमारी लैंग्वेज है इंग्लिश, वो हमारी लैंग्वेज कंप्यूटर को समझाने का काम System software यहाँ पे काम कर रहा है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर का काम कर रहा है बेसिकली। तो यहाँ पे जो भी हम इनपुट देना चाहते हैं वो इनपुट इंस्ट्रक्शन मशीन लैंग्वेज को समझाने का काम, यानी बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम यहाँ पे System software, हमारे operating system, C language, Java, Python, ये सारे के सारे अलग-अलग System software काम करते हैं। अब सी लैंग्वेज, जावा, पाइथन या अलग-अलग जो प्रोग्रामिंग है जैसे विजुअल बेसिक वगैरह, इनके जरिए अलग-अलग Application software बनाए जाते हैं। याद रखिए, System software की मदद से Application software को डिज़ाइन किया जाता है और जो System software यूज़ करने वाले हैं उन्हें प्रोग्रामर कहते हैं। जो System software पे काम करते हैं उन्हें प्रोग्रामर या कंप्यूटर इंजीनियर भी आप बोल सकते हैं। अगर आपने कंप्यूटर इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया है तो आपको पता चलेगा कि भाई आपको प्रोग्रामर बोला जाता है। और जो Word, Microsoft Word, Excel, PowerPoint use करते हैं उन्हें कंप्यूटर ऑपरेटर कहते हैं। तो भाई आप ये मत समझ लेना कि मैंने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सीख लिया तो मैं कंप्यूटर इंजीनियर बन गया। आपको कंप्यूटर ऑपरेटर कहा जाता है। आप एंड यूज़र हो, आपको एंड यूज़र भी कहा जाता है। आप Microsoft Word, Excel, PowerPoint use कर रहे हैं, Application software ये यूज़ करें तो आप एंड यूज़र हो, याद रखिए। तो System software यानी कि जो हमें यूज़र इंटरफेस देता है, हमारी लैंग्वेज इंग्लिश को कन्वर्ट करके मशीन लैंग्वेज में ट्रांसफ़र कर देता है, मशीन को समझाता है कि भाई ये यूज़र क्या कहना चाहता है। अब Application software के बारे में जान लेते हैं। Application software में भी दो टाइप होते हैं। Application software में होता है एक बेसिक एप्लीकेशन और दूसरा रहता है specialize application software. Application software user को बोला जाता है एंड यूजर या फिर ऑपरेटर कहा जाता है, राइट। तो Application software में जो बेसिक Application software होते हैं वो, वो होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या फिर पेंटिंग करना या फिर कैलकुलेटर यूज़ करना, ये बेसिक Application software होते हैं। और स्पेशलाइज Application software यानी कि एक स्पेशल टास्क के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि स्पेशलाइज Application software में आता है टैली, अकाउंटिंग के लिए यूज़ किया जाता है, फोटोशॉप फोटो एडिटिंग के लिए यूज़ करते हैं, राइट। और अगर आपको पता नहीं कि भाई ये स्पेशलाइज Application software कैसे यूज़ किए जाते हैं, तो इसके लिए ऑलरेडी मैंने कोर्सेज डिज़ाइन करके रखे जो कि डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। घर बैठे बैठे कोर्सेज सीखने का मौका है दोस्तों, जो कि ऑनलाइन अवेलेबल है। आप जैसे ही परचेस करोगे आपके डैशबोर्ड में वो कोर्स दिखाई देगा, आप सीखना शुरू कर सकते हैं घर बैठे बैठे कम फीस में। ISO certified courses, ISO certificate आपको मिल जाएगा कोर्स कंप्लीशन का, तो आप ज़रूर चेकआउट कर लेना अगर आप Application software सीखना चाहते हैं। हाँ, उसमें कुछ System software भी जैसे वीबीए वगैरह भी मैंने ऐड किया है, तो आप जाकर चेकआउट कर लो अगर आप इंटरेस्टेड हो घर बैठे बैठे ऑनलाइन सीखना। हाँ, अगर आपको ऑनलाइन सीखना पसंद है, आपको लगता है कि मैं सेल्फ स्टडी कर सकता हूँ, हाँ सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है आज के ज़माने में, क्योंकि आपको लाइफ में आगे बढ़ना है तो भाई सेल्फ स्टडी करना चाहिए। आपका समय बचता है, आपके पैसे भी बचते हैं, कम फीस में आपको घर बैठे बैठे कोर्स मिलता है और आप रिपीटेड दस बार देखना चाहते हो तो देख सकते हैं, प्रैक्टिस फाइल के साथ कोर्स अवेलेबल है। ये तो मैंने कोर्सेज के बारे में बताया, लेकिन मैं बता रहा था Application software के बारे में। Application software कौन कौन से होते हैं, मैंने आपको बताया कि Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint वगैरह। और बेसिक एप्लीकेशन जो बेसिक चीज़ों के लिए यूज़ होता है, स्पेशलाइज एप्लीकेशन जो स्पेशलाइज एक टास्क के लिए यूज़ होते हैं, कोरल ड्रॉ जैसे लोगो वगैरह बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, video editing software video edit करने के लिए यूज़ किया जाता है, इन्हें स्पेशलाइज Application software कहा जाता है। ओके, तो आपको System software और Application software डेफिनेटली दोनों भी क्लियर हो चुके होंगे। अब hardware के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। अब hardware में यहाँ पे मैं दो पार्ट यहाँ पे कंसिडर करता हूँ, जैसे कि Internal hardware parts और external hardware parts. अब external hardware parts में आपको तो पार्ट्स ऊपर ही दिखाई देते हैं, कीबोर्ड, माउस आ गया, कैमरा आ गया, ये माइक आ गया, राइट, प्रिंटर आ गया, मॉनिटर आ गया, ये सब external hardware पार्ट है। और Internal hardware पार्ट जो कि सीपीयू के अंदर होते हैं, हार्ड डिस्क वगैरह वगैरह। तो अभी पहले external hardware पार्ट के बारे में थोड़ा सा और डिटेल जानकारी देता हूँ। इसमें इनपुट डिवाइसेस होते हैं और आउटपुट डिवाइसेस होते हैं। प्रोसेसिंग डिवाइसेस जो होते हैं वो तो Internal hardware parts में आते हैं पूरे के पूरे। तो इनपुट डिवाइसेस यानी कि जिसके थ्रू कंप्यूटर में डेटा दिया जाता है, कीबोर्ड, माउस, माइक, कैमरा, इनके थ्रू कंप्यूटर में इंस्ट्रक्शन पास होते हैं, राइट। तो इन्हें इनपुट डिवाइसेस कहा जाता है। कीबोर्ड से हम टाइपिंग डेटा एंटर करते हैं, माउस से हम इंस्ट्रक्शन या फिर ग्राफिक्स वगैरह करना है तो माउस की ज़रूरत पड़ती है। अगर माउस ना होता तो बाहुबली मूवी नहीं बनता, राइट, क्योंकि वो पूरा का पूरा ग्राफिक्स बेस है, तो उसके लिए माउस की ज़रूरत है दोस्तों। तो बेसिकली ये इनपुट डिवाइसेस कॉमनली होते हैं, कीबोर्ड और माउस, इनके बगैर आप कंप्यूटर में काम नहीं कर सकते, ये होने ही चाहिए। और वेब कैमरा, माइक या फिर लाइट पेन, ये सब डिवाइसेस स्पेशलाइज इनपुट डिवाइसेस है, इन्हें तभी हम यूज़ करते हैं जब हमें ज़रूरत है। जैसे स्कैनर, जब हमें स्कैनिंग की ज़रूरत है तब हम स्कैनर का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद आउटपुट डिवाइसेस में मॉनिटर आता है, स्पीकर आता है और प्रिंटर आता है। ये भी हार्डवेयर के पार्ट्स है जिन्हें हम छू सकते हैं, रिपेयर भी कर सकते हैं। सो मॉनिटर जो होता है इससे जो आउटपुट आता है ये सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, क्योंकि आप इसे एडिट कर सकते हैं। और प्रिंटर से जो आउटपुट आता है वो हार्ड कॉपी होता है, क्योंकि उसे हम एडिट नहीं कर सकते। प्रिंट आउट आ गया ना भाई, एडिट नहीं, इसलिए हार्ड कॉपी कहा जाता है। तो ये आपको पता चला कि डिवाइसेस कौन कौन से होते हैं। अब हम बढ़ते हैं Internal पार्ट्स की तरफ, मतलब सीपीयू के अंदर घुस जाते हैं। <laughs> ओके, घुसने से मेरा मतलब है कि सीपीयू के अंदर के पार्ट्स के बारे में जान लेते हैं। मेरी स्टाइल ही ऐसे बोलने की आप समझ गए होंगे। सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो कंप्यूटर का ब्रेन होता है, एक सिंगल चिप में होता है जो स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रही है। आपको ये जो कैबिनेट दिख रहा है पूरा का पूरा स्क्रीन पे मैं दिख रहा हूँ, इस कैबिनेट को हम सीपीयू बोलते हैं बेसिकली, लेकिन इसके अंदर एक सिंगल चिप रहती है जो कंप्यूटर का ब्रेन जिसे हम कहते हैं, और जिसके जरिए सारी की सारी प्रोसेसिंग होती है जो मदरबोर्ड के ऊपर अटैच होता है। आपको इमेज में दिख रहा है कि मदरबोर्ड के ऊपर ये कहाँ पे लगा रहता है, ये सिंगल चिप, याद रखिए, तो इसे सीपीयू कहते हैं। दूसरा है ये मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड जो है ये इंपॉर्टेंट बोर्ड है, ये सर्किट बोर्ड भी हम इसे कहते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों का कहना है कि सर इसे मदरबोर्ड क्यों कहते हैं, और ये अगर मदरबोर्ड है तो कुछ स्टूडेंट ने मुझे ये भी पूछा कि फादर बोर्ड कहाँ पे है, तो फादर बोर्ड वगैरह तो नहीं रहता, लेकिन मदरबोर्ड इसे क्यों कहते हैं ये मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। बेसिकली ये सारे डिवाइसेस को कोऑर्डिनेट करता है। आपका keyboard, mouse, scanner, printer, monitor, ये सभी के सभी इसके साथ अटैच होते हैं। याद रखिए ये सभी इसके साथ अटैच होते हैं। आपके कंप्यूटर में जो हार्ड डिस्क है, रैम है, वो भी इसके ऊपर ही अटैच होता है, सब कुछ इसके ऊपर, सीपीयू भी इसके ऊपर लगता है। तो ये सारे डिवाइसेस को कोऑर्डिनेट करता है। आपके घर में आपके सारे रिलेशन को कोऑर्डिनेट कौन करती है? मम्मी। बेसिकली 90% घरों में तो ऐसा ही होता है। जैसे मेरे बचपन में मुझे पिकनिक जाना रहता था तो मैं बोलता था मम्मी पापा को बोलो ना पैसे देने के लिए। तो ये जो रिलेशन कोऑर्डिनेट होता है बेसिकली मम्मी के थ्रू, इसीलिए यही रिलेशन देख के यहाँ पे इस मदरबोर्ड को वो नाम दिया है कि ये सभी डिवाइसेस को कोऑर्डिनेट कर रहा है। सो मदरबोर्ड इसका नाम क्यों है ये आपको पता चला होगा, लेकिन कंप्यूटर में फादर बोर्ड नहीं रहता है। हाँ, यहाँ पे एस एम पी एच ज़रूर है जो कंप्यूटर में पावर सप्लाई देता है, जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, स्विच मोड पावर सप्लाई।
स्विच मोड पावर सप्लाई, जो पूरे कंप्यूटर में पावर देता है। जैसे आपके घर में पावर किसकी रहती है, <laughs> ओके, तो वैसे ही यहाँ पे ये फादर बोर्ड आप इसे कह सकते हैं। S M P S switch mode power supply, मैं यहाँ पे बस बोल रहा हूँ, ये फादर बोर्ड नहीं वैसे, बट ये स्विच मोड पावर सप्लाई जो कि एसी पावर को डीसी में कन्वर्ट करता है और आपके हार्ड डिस्क, मदरबोर्ड सबको पावर यहाँ पे सप्लाई करता है, सीपीयू वगैरह सबको। ओके, तो यहाँ पे मैंने मदरबोर्ड बताया, एस एम पी एस बताया। अब आते हैं स्टोरेज डिवाइसेस की तरफ। यहाँ पे स्टोरेज के लिए हार्ड डिस्क होता है जो कि आपके सामने दिखाई दे रहा है, लेकिन हार्ड डिस्क मैकेनिकल डिवाइस है जिसमें डेटा स्टोर होता है प्लेटर के ऊपर। अब लेटेस्ट में मेमोरी कार्ड की तरह आपको एक डिवाइस मिलेगा, चिप की तरह, बेसिकली मेमोरी कार्ड की तरह नहीं, मतलब चिप के फॉर्मेट में, और वो होता है एस एस डी, जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और आपके कंप्यूटर में एस एस डी होना चाहिए। याद रखिए, अगर आप कंप्यूटर नया ले रहे हो तो एस एस डी तो एटलीस्ट लीजिए लीजिए, थोड़ा सा कॉस्टली होता है लेकिन एस एस डी आपको ज़रूरी है स्पीड बूस्टिंग के लिए। याद रखिए, अगर आपको लगता है कि यार आपका कंप्यूटर का परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए तो कंप्यूटर स्टार्ट करते ही स्टार्ट होना चाहिए, बूटिंग फास्ट होना चाहिए, तो आप एसएसडी ही इंस्टॉल कर लीजिए आपके कंप्यूटर में, या फिर लैपटॉप लेते समय एसएसडी वाला ही लैपटॉप लीजिए। एसएसडी एटलीस्ट होनी चाहिए, साथ में हार्ड डिस्क भी आप लगा सकते हैं। तो ये स्टोरेज डिवाइस है जिसमें डेटा स्टोर करके आप रख सकते हैं, हार्ड डिस्क, राइट, आपको पता चला। इसके अलावा इसमें रैम होता है जो कि कंप्यूटर का स्पीड बढ़ाने का काम करता है, स्पीड बढ़ाने में हेल्प करता है सीपीयू को, right. RAM, random access memory, इसके बारे में डिटेल वीडियो में बनाऊंगा। और अगर आप इन हार्डवेयर कंपाउंड्स के बारे में या हार्डवेयर सीखना चाहते हैं डिटेल में, कंप्यूटर हार्डवेयर, घर बैठे बैठे कंप्यूटर रिपेयरिंग करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में कोर्स की लिंक दे दी है, आप उसे ज़रूर चेकआउट कर लेना। कम फीस में घर बैठे बैठे कंप्यूटर हार्डवेयर सीखने का मौका छोड़ मत देना। ओके, फिलहाल तो मैं आगे आपको बताऊं कि सीपीयू के अंदर डीवीडी राइटर भी होता है जो आजकल नज़र नहीं आता लेकिन पुराने कंप्यूटर में होता है। आजकल लोगों ने उसे निकाल दिया क्योंकि पेन ड्राइव आ चुकी है, तो भाई डीवीडी का ज़माना गया, अब पेन ड्राइव का ज़माना है स्टोरेज के लिए। तो ये कंप्यूटर के अंदर के पार्ट है। एसएमपीएस याद रखो, हार्ड डिस्क याद रखो, मदरबोर्ड याद रखो, रैम याद रखो, सीपीयू याद रखो, ये कंप्यूटर के इंटरनल पार्ट्स है जो आपको पता होने चाहिए। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर क्या होता है बेसिकली आपको समझा होगा, जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं हार्डवेयर, जिसे हम देख सकते हैं, छू नहीं सकते वो सॉफ्टवेयर। सिंपल सा एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दिया है। डेफिनेटली ये वीडियो पसंद आया होगा, ऑलरेडी वीडियो को लाइक किया होगा, और चैनल पे नए मेहमान हो तो चाय पी के जाइएगा, नहीं मजाक कर रहा हूँ अगेन। आपको सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकॉन पे क्लिक करके रखना है, क्योंकि नेक्स्ट मंडे को फिर से पाँच बजे एक वीडियो आने वाला है जिसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा एवरी मंडे फाइव पी एम। याद रखिएगा, कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल पे आएगा नया वीडियो। ये फ्रीक्वेंसी हमने सेट कर दी है आपके लिए दोस्तों। सीखते रहो, सिखाते रहो, यही कहूँगा आखिर में। अपना ख्याल भी रखो। Bye bye.